नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका Astro Sach यूट्यूब चैनल पर। शास्त्रों में कहा गया है कि घर में havan करने से वातावरण शुद्ध होता है, बुरी शक्तियों का नाश होता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। havan की तरह havan की राख के भी ढेरों फायदे हैं। हिंदू धर्म में havan की प्राचीन काल से ही परंपरा रही है। कहते हैं कि घर में havan करने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। havan से घर का वातावरण शुद्ध होता है और सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है कि किसी भी पूजा पाठ या किसी खास मौके पर havan कराना शुभ माना गया है। इससे पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होता है। havan करने के लिए havan सामग्री का सही होना बहुत जरूरी होता है। havan सामग्री में कई चीजें शामिल होती हैं। शास्त्रों के अनुसार havan करते समय अग्नि में havan सामग्री की आहुति दी जाती है। havan के दौरान निकलने वाला धुआं ही वातावरण शुद्ध करता है। havan के साथ साथ havan के बाद ही बची हुई राख का भी विशेष महत्व बताया गया है। havan की राख से ज्योतिष शास्त्र में कुछ उपायों के बारे में बताया गया है, जिन्हें करने से घर में बरकत बनी रहती है। मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है और घर से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। कई घरों में havan की राख को संभाल कर रखा जाता है तो कुछ लोग इसे बहते जल में प्रवाहित कर देते हैं। havan की राख में कई चमत्कारी गुण होते हैं। आइए जानें havan की राख के हैं कई फायदे। वास्तुशास्त्र के अनुसार havan की राख का इस्तेमाल करके घर में नकारात्मक शक्तियों को प्रवेश करने से रोका जा सकता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार havan की राख को फेंकने की बजाय उसे व्यवसाय स्थल पर या फिर घर के चारों तरफ छिड़कने से घर में मौजूद नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं। कई बार घर के बड़े बुजुर्ग तेल या नमक की मदद से नजर उतारते हैं, लेकिन ज्योतिष शास्त्र में ऐसा कहा गया है कि नजर उतारने के लिए havan की राख का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि घर के सदस्यों को नजर दोष से बचाने के लिए havan की राख का टीका लगाया जाता है।
ऐसा करने से बुरी से बुरी नजर दूर होती है और नजर दोष से मुक्ति मिलती है। घर में धन दौलत और बरकत पाने के लिए havan के बाद ही राख को संभाल कर रख लें। इसके बाद राख के ठंडी होने के बाद उसे लाल रंग के कपड़े में बांध लें और इसे तिजोरी में रख दें। इस उपाय को करने से धन में बरकत होती है और व्यक्ति को पैसों संबंधी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। अगर किसी जातक को रात में डरावने सपने आते हैं तो havan की राख से इन्हें भी दूर किया जा सकता है। रात में अगर havan की राख का टीका लगाकर सोया जाए तो रात में डरावने सपने आने बंद हो जाते हैं। इस उपाय को लगातार चार दिन तक ऐसा करने से व्यक्ति को डरावना सपने आने बंद हो जाते हैं।